आज की भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में सभी लोग भागम भाग में हैं, ना तो वो समय से खाते हैं, ना समय से सोते हैं, ना समय से ही उठ पाते हैं। तो समय से ना करने के कारण उनके शरीर में पित्त की मात्रा बढ़ जाती है और शरीर में पित्त की मात्रा बढ़ जाने से उनको खून की कमी, चक्कर आना, उल्टी होना, मुंह में छाले पड़ जाना, अतिसार, गर्भपात, पथरी, मूत्र विकार या अल्टिकेरिया, अर्श, बवासीर जैसी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं, या उनको धातु रोग या लिकोरिया आदि समस्याएं भी हो जाती हैं। पित्त को शांत करने के लिए आज आपको हम एक ऐसी ही औषधि बताने वाले हैं जिसके उपयोग से एक दो ही खुराक में आपके शरीर की सारी गर्मी शांत हो जाती है। तो इस औषधि को आप तांत्रिक रूप में भी उपयोग किया जाता है, जिसका उपयोग मैं आपको एक वीडियो के अंत में बताने वाला हूं, जिसका प्रयोग करके आप अपने बुखार को हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं इस सफ़ेद दूर्वा के बारे में। बहुत सारे लोगों का ये भी मत है कि सफ़ेद दूर्वा कैसी होती है और ये देखने में कैसी होती है, इसका प्रयोग किस प्रकार है। तो ये सारी बातों का आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि इसकी जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। अगर आप वीडियो अंत तक देखते हैं तभी आप आपको इसके बारे में पूरी नॉलेज तभी प्राप्त हो सकती है। तो इस दूर्वा को भी कई नामों से जानते हैं, जैसे कि इंग्लिश में इसको कॉच ग्रास, डेविल ग्रास, दूब ग्रास या तूत ग्रास, संस्कृत में अस्मरी, अमृता, अनंता, गौरी, दुर्वा, शतपर्णी, अनंता, अतिलता, बहुवीर्य, गर्वनी, हरा, शलिनी, हरिता, महाऔषधि इत्यादि। हिंदी में इसको दूब, दुर्वा, दूब घास, राम घास, गुजराती में दुर्वो, हरियाली, दुर्वो, मराठी में दुर्वा, हरियाली, पंजाबी में दुर्वा आदि नामों से जाना जाता है। इस दुर्वा घास को आपके क्षेत्र में शायद दूसरे नामों से जानते हो, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं। तो ये दुर्वा किसी परिचय की मोहताज नहीं है क्योंकि ये भारतवर्ष में हर जगह देखने को मिल जाती है। हिंदू धर्म शास्त्रों में ये घास बड़ी पवित्र मानी जाती है। ये जानवरों के लिए भारतवर्ष में खिलाने के काम आती है। भारतवर्ष में जितनी भी घासें हैं उन घासों में से ये जानवरों के लिए सबसे सर्वश्रेष्ठ घास मानी जाती है। तो इस घास को एक बार ज़मीन पर अगर लग जाती है तो ये वहाँ नष्ट होने का नाम नहीं लेती है, क्योंकि इसकी जड़ें ज़मीन के अंदर बहुत गहरी बैठ जाती हैं और इसके जो पौधे हैं वो हवा और ज़मीन से नमी को खींचने की बहुत ही शक्ति रखती है। तो इस दूर्वा को सभी लोग जानते हैं। तो इसकी तीन प्रजातियां होती हैं, एक सफ़ेद दूर्वा, हरी दूर्वा और एक नीली दूर्वा होती है। तो इस दूर्वा में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट और फाइबर काफ़ी मात्रा में पाया जाता है और इसको जलाने पर हमें ग्यारह फीसदी भस्म प्राप्त होती है, जिसमें पोटेशियम, मैग्नीशियम या सोडियम जैसे लवण पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही लाभप्रदक होते हैं। दूर्वा की तासीर ठंडी होती है या शीत होती है। तो इसका स्वाद मधुर, रुचिकारक, कसैला, कड़वा, शीतल गुण वाला होता है। ये बवन, विसर्ग, कफ, पित्त, दाह, अतिसार, रक्त अतिसार, खांसी, मल को रोकने वाली, वातकारक, पचने में चरपरी, दाह, कफ, रुद्र, रक्त विकार, कुष्ठ, पित्त, ज्वर को दूर करने वाली होती है। हरी दूर्वा आपको भारतवर्ष में हर जगह देखने को मिल जाती है, परंतु इसी में से जो सफ़ेद दूर्वा है बहुत ही दुर्लभ होती है। ये कम मात्रा में आपको दिखाई देती है और इसके औषधीय गुण भी हरी दूर्वा से कहीं थोड़े से ज़्यादा होते हैं। ये उससे ज़्यादा शीत या ठंडी औषधि होती है। तो इस दूर्वा के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, इसको हम आपको एक एक करके बताने वाले हैं। इसका ताज़ा रस आप नाक में टपका देते हैं तो आपके नक्शीर के जो ब्लड है वो तुरंत ही रुक जाता है। इसका पंचांग को पीसकर आप जख्म या जहां खून बहता है वहां लगा देते हैं तो तत्काल खून बहना रुक जाता है। आम अतिसार या पेचिश होने पर आप सोंठ, दूर्वा और सौंफ को आप पीसकर और इसको पिला देते हैं तो आपका आम अतिसार मिट जाता है। मासिक धर्म के दौरान ब्लीडिंग अधिक होती है तो आप ऐसे में इस सफ़ेद दूर्वा का रस चंदन का बुरादा और मिश्री मिलाकर पिलाने से आपको जो रक्त प्रदर है या जो खून या मासिक धर्म की अधिक मात्रा है उसको ये कम कर देता है। गर्मी के मौसम में पित्त की उल्टी सबसे ज़्यादा होती है तो उस पित्त को शांत करने के लिए आप सफ़ेद दूर्वा का रस पिला देते हैं तो आपके पित्तज जो उल्टियां हैं वो होना बंद हो जाती हैं। जलोदर एक बहुत ही गंभीर या ख़तरनाक बीमारी है जिसमें अधिकतर व्यक्ति मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। इसमें आपका मल मूत्र रुक जाता है और पेट बाहर हो जाता है। तो आप ऐसे में इस दूर्वा को काली मिर्च के साथ पीसकर पिलाते हैं तो आपका इसमें मूत्र की वृद्धि होती है, क्योंकि इसमें क्योंकि इस दूर्वा में पोटेशियम और मैग्नीशियम अच्छी मात्रा में होता है जो आपकी मूत्र की वृद्धि कर देता है। इसके कारण आपका जो सर्वांग शोथ है या जो पेट की सूजन है वो चली जाती है। हरी दूर्वा का रस आप निकालकर आंखों पर लेप करते हैं तो आपकी आंखों का दुखना, आंखों की जलन या कीचड़ों का आना या आंखों में जो पित्त है उसको ये शांत कर देता है।
गर्मियों के मौसम में आपने देखा होगा कि हमारे मूत्र या पेशाब में कभी ब्लड या खून आने लगता है, तो उस खून को रोकने के लिए आप इस सफ़ेद दूर्वा को मिश्री के साथ पीसकर पिला देते हैं तो आपके जो खून आना, जो आपका खून है वो आना बंद हो जाता है। मलेरिया बुखार में आप इस दूर्वा का और अतीश का चूर्ण मिलाकर दिन में दो से तीन बार चाटने से आपको बारिश से आने वाला बुखार उतर जाता है। मुंह में छाले होने पर आप इसके काढ़े का कुल्ला करते हैं तो आपके मुंह के छाले या मुंह की बदबू भी चली जाती है। आपके उपदंश या कोई कीट पतंगा काट जाता है, उसकी दूसरी अवस्था में आपके शरीर पर चकत्ते से पड़ जाते हैं, तो ऐसे में आप इस सफ़ेद दूर्वा की जड़ का क्वाथ बनाकर पिलाते हैं तो आपके जो चकत्ते हैं वो भी शांत हो जाते हैं और उपदंश में भी इसको काफ़ी लाभ प्राप्त होता है। सफ़ेद दूर्वा को आप कच्चे दूध में मिलाकर पिला देते हैं सुबह और शाम, तो आपके पेशाब की जलन और पेशाब में जो चिपचिपा आता है वो तुरंत रुक जाता है। गर्मियों के मौसम में पित्त की मात्रा शरीर में अधिक हो जाती है, तो पित्त को आप पहचानने के लिए, जैसे आपको गुस्सा अधिक आएगा, आंखों में जलन होगी, खून की कमी हो जाती है, आपको जो मल है वो टाइट या रूखा कड़ा काले रंग के आता है, आपके बालों का टूटना, आपके सिर में डैंड्रफ हो जाना आदि ये पित्त के लक्षण होते हैं। तो आप ऐसे में इस दूर्वा का रस चावल के धोन के साथ पिलाते हैं तो आपका पित्त शांत हो जाता है। आप इस दूर्वा का रस निकाल लें और बराबर मात्रा में आप तिल का तेल ले लें। इसको धीमी आंच पर आप पकाएं। जब पकते पकते तेल से मात्र रह जाए आप उतार कर रख लें और उसको खाज, खुजली या स्किन प्रॉब्लम पे आप लगाते हैं तो आपको उससे छुटकारा मिल जाता है। कुएं वाली दूर्वा और तीस ग्राम पानी में पीसकर मिश्री मिलाकर सुबह और शाम पिलाने से आपके मसाने की पथरी बाहर निकल जाती है। आपने देखा होगा कि गर्मी के दौरान उल्टी या खांसी आने पर उनके बलगम में खून आना शुरू हो जाता है। तो ऐसे में आपको अगर कुछ भी मेडिसिन या कुछ भी नहीं पता है तो आप ऐसे में इस सफ़ेद दूर्वा का प्रयोग कर सकते हैं। आप इस सफ़ेद दूर्वा का रस निकालकर सुबह शाम खाली पेट पिलाते हैं तो आपके शरीर से जो पित्त की मात्रा है वो कम हो जाती है और आपका जो ब्लड आ रहा था वो भी आना बंद हो जाता है। अगर आपके आंतों में जख्म हो जाती है या अल्सर की समस्या हो जाती है तो उस खून को रोकने के लिए भी आप या उसकी जख्म या उसकी जलन को शांत करने के लिए आप इस सफ़ेद दूर्वा का रस निकालकर मट्ठे के साथ सेवन करते हैं तो आपके जो अल्सर है उसमें बहुत ही फ़ायदा होता है। पेट में गैस अफरा या हाइपर एसिडिटी, पेट में दर्द हो तो ऐसे में आप इस सफ़ेद दूर्वा को ले लें। शीशम के पत्ते और मक्का के केसर, पपीता की जड़, इन सभी को चीज़ को आप ले लें बराबर बराबर मात्रा में और इसको सुखा कर आप इसकी भस्म कर लें और उस भस्म से आप क्षार निकाल लें। उस क्षार का आप एक रत्ती की मात्रा में सेवन करवाते हैं ठंडे जल के साथ, तो आप देखेंगे कि पाँच मिनट में ही आपके जो पेट की गैस अफरा है या पेट फूला फूला है आदि समस्याएं आपकी पाँच मिनट में ही नष्ट हो जाती हैं। लिकोरिया या प्रदर रोग होने पर या रक्तस्राव, गर्भपात आदि समस्याएं योनि व्याधियों में इसका प्रयोग करते हैं। इससे रक्त रुकता है, गर्भाशय को शक्ति प्रदान होती है और गर्भ का पोषण मिलता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके शरीर से हर वक्त पसीना आता रहता है, हाथ पैरों से या पूरे शरीर से, बदन से बदबू आती है और हर वक्त साल के बारह मास उनके शरीर से पसीना आता रहता है या स्वेट निकलता रहता है। तो ऐसे लोग इस सफ़ेद दूर्वा का रस का सेवन करें, उनका जो पसीना है या शरीर से जो बदबू है वो भी नष्ट हो जाती है। खूनी बवासीर में आप इसका पंचांग दही के साथ मिलाकर और इसके पत्तियों का पीसकर बवासीर के मस्सों पर लेप करते हैं, उससे काफ़ी आराम होता है। इस प्रकार से कह सकते हैं कि ये सफ़ेद जो दूर्वा है इसकी प्रकृति शीत होती है और ये आपके बॉडी से जितने भी पित्तज या रक्त पित्तज विकार है उनको ये नष्ट कर देती है। एक इसका चमत्कार ये भी उपयोग है, आप शमशान घाट में उगी हुई दूब को घर लेकर आ जाएं और लाल कपड़े में आप इसको बांधकर शमशान घाट की दूब उखाड़ कर आप ले आएं और इसकी जड़ को आप एक लाल या काले धागे में बांधकर और अपने कलाई में बांध देते हैं, जिसको बुखार बना रहता है तो वो देखेंगे कि इसको बांधने से उसके जो बुखार है वो आना बंद हो जाता है। तो इस सफ़ेद दूर्वा का उपयोग उन लोगों को नहीं करना चाहिए जो कफ प्रवृत्ति के लोग हैं, जिनके शरीर में कफ की मात्रा अधिक होती है, जैसे कि उनको खांसी, बुखार, जुकाम, साइनस या अस्थमा, ऐसे लोगों को इस सफ़ेद दूर्वा का प्रयोग नहीं करना चाहिए। तो इस सफ़ेद दूर्वा की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं और हम कल फिर मिलेंगे एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।